मज्ज़ प्रदेश के जाबुए जिले का कड़कनात मुर्गा एक बार फिर सुर्खियों में है कृशी विज्ञान केंद्र ने कड़कनात मुर्गे को भारतिय क्रिकेट टीम की नियमेट डाइट में शामिल करने की सला दी है देखिए ये रिपोर्ट कड़कनात चखेंगे विराट कोहली कड़कनात खाओ मैच जिताओ टीम इंडिया की ताकत बनेगा एंपी का कड़कनात कड़कनात चखेंगे विराट क्रिकेट की दुनिया में अपनी धुरंधर पारियों से देश का नाम रोशन करने वाले टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली और टीम इंडिया के अन्य खिलाडी अपनी डाइट में जल्द ही जाबुआ के कड़कनात मुर्गे को शामिल कर सकते है जी हाँ भारतिय क्रिकेट टीम और कप्तान विराट कोहली को क्रिशी वैज्यानिकों ने यह सलाह दी है कि वो मध्य प्रदेश के जाबुआ में पाए जाने वाले कड़कनात प्रजाती का मुर्गा अपनी डाइट में शामिल करें दरसल टीम इंडिया के खिलाडी और विराट कोहली ने अपनी डाइट से चिकन खाना छोड़ दिया साथ ही दूद के साथ अन्य चीजों से भी तौबा कर ली क्योंकि ज्यादा कोलेस्ट्रॉल और फैट की वज़े से उन्हें ऐसा करना पड़ा लेकिन अब टीम इंडिया के प्लेयर्स को इसकी चिंता नहीं करनी होगी और वो चिकन खा सकते हैं जी हाँ अब चिकन खाने से न फैट बढ़ेगी और नो कोलेस्ट्रॉल क्योंकि ये काम करेगा जाबुआ का कड़कनाथ क्रिशी विज्यान केंद्र ने Board of Cricket Control for Cricket in India BCCI को एक पत्र लिखा है जिसमें कड़कनाथ चिकन खाने का वैज्यानिकों ने जिक्र किया है क्रिशी विज्यान केंद्र ने लिखा है कि उन्हें मीडिया से पता लगा है कि विराट कोली और टीम इंडिया के बाकी खिलाडी अपनी डाइट में ग्रिल चिकन लेते हैं लेकिन अन्य चिकन में कॉलेस्ट्रॉल और फैट की मात्रा जादा होती है इसलिए उन्हें टंती से खाना बंद कर देना चाहिए इसकी जगह हुँ कड़कनाथ चिकन अपनी डाइट में शामिल करें क्योंकि इसमें फैट कम और प्रोटीन आइरन की मात्रा भरपूर होती है इस मुर्गे का मांस चार सो से पांच सो रुपे प्रति कीलो बिखता है कड़कनाथ का काला रंग हड्डियां भी काली कड़कनाथ प्रजाती का मुर्गा पूरी तरह से काले रंग का होता है इसकी हड्डियां मांस और खून भी काला होता है कुल मिलाकर अब बिराट और टीम इंडिया को जाबुआ का कड़कनात खाने का सुझाव तो दे दिया है लेकिन अब ये टीम और कोहली को तै करना है कि वे इस सुझाव को माने या फिर खारिज करें लेकिन बता दें कि अगर टीम इंडिया ने जाबुआ के कड़कनात को अपना लिया तो यकीनन कड़कनात को ग्लोबल ब्रांड बनते देर नहीं लगेगी ब्यूरो रिपोर्ट, MP News जाबुआ